हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप आनलाइं प्रेशर में आप सभी क्या बहुत बहुत शौगत हैं फ्रेंड्स आज का जो वीडियो है मैंने जो आफ्टर नून में दोपार में वीडियो डा रहा था उसका ये सेकंड पार्ट है कुछ कोश्चन्स रह गये थे किनी कार्णों की ब आदे थी तो कि PDF लिंक जो है इसके जो आदे कोश्चन्स आप जैसे देख रहें ये कोश्चन्स जो है आपको उस वाले वीडियो में दोपारवाली में मिल जाएंगे तो प्लीज देख लिएगा और देने इस वीडियो को भी देख लिजे और इसमें जो कुश्चन बस गय यह देखिए तो देखिए भासा अर्जन से तात पर स्वभावी संप्रेशन परक इस्थितियों यानि जैसी इस्थित हमें घर पर भासा सीखने के लिए उपलब्द होती है में भासा का प्रयोग करते हुए उसमें भासिक शमता का विकास से है भासा अर्जन भासा अर्जन य बात करते हैं जो सीखते हैं वही हमारी भासा अरजन होती है यानि अरजन यानि हम घर से सीखते हैं दूसरी और भासा अधियम से ताथ पर किसी भासा के नेमो और शक्द भंडार को आपचारिक रूप से कक्छा में बैठ कर सीखने और तत पर शाथ उस भासा की भासिक शमता म यदि समरूप नहीं है तो मिलती जुलती प्रक्रियाएं हैं जैसे अब आप कह सकते हैं कि भासा अरजन जो हम परिबार से मिलती जुलती प्रक्रियाएं कैसी हैं देखिए सीखते हम दोनों चीजे हैं अरजन करना यानि ग्रहन करना होता है और हम generally गर में वही भासाये ग्रहान करते हैं जो हमारे परिवार हमारी family बोलती है ठीक या ना? यानि हमें कुछ स्शीखना नहीं पड़ता है जो हो बोल रहे हैं हम जो बोल रहे हैं बच्चे जो सुन रहे हैं वही वो बोलते हैं ठीक है हमने सिखाते नहीं है, वो कुछ सीखते नहीं है ऐसा, कोई special classes, कोई special उन्हीं चीज़े नहीं ली जाती है, लेकिन भासा अधिगम जो होता है, अधिगम का मतलब ही सीखना होता है, तो ऐसी भासा जो हम सीखते हैं, जैसे as a school आप ले लिजे, स्कूल में जब बच्चा जाता है, तो वो भासा अरजन कहां सीखा जाता है, परिवार में, घर में, और भासा अधिगम जो होता है, वो स्कूल में और अपचारिक तरीके से, अपचारिक अनपचारिक, दो तरीके होते हैं, तो भासा अरजन जो होता है, अनपचारिक तरीका ह की परिवार्वार जाता हे ना इसे प्रियोग्वाचा प्रयोग साला तोda इसमें ब्याकण भी को रहिए है तो ऍसारल प्रकुणस्व प्रथम भासा में योगता विक्सित करते हैं और यह एक अवचेतर प्रक्रिया है प्रथम भासा बच्ची की क्या होती है मात्री भासा होती है जो बच्चा अपने घर में सीखता है वो प्रथम भासा उसकी मात्री भासा कह राती है ठीक है ना और उसी को विक्सित करता है उसी का प्रयोक कर रहे हैं या इस प्रकृण में हम समानते भासा से सिखते समय इसके नेमों को सीखने के पृत 싸चेत नहीं होते पर बावजूद इसके हमारे मन में शुदता के प्रतियागरह होता है önce भ्याकरण की दिलिष्ट से सुद्ध वाग के हमें सही प्रतीत होते गलत है भासा अरजन का मतलब ही है भासा को अप्रत्यक्ष्ण अनाप्चारिक और सुभाविक रूप से सीखना देखे आ गया यहां पर यानी भासा अरजन जो होता है वो क्या होती है अनापचारिक प्रक्रिया होती है ठीक है ना और दो तरह की प्रक्रिया होती है सोभाविक प्रक्रिया होती है और एक और कौन सी प्रक्रिया होती है आप कमेंट्स करिएगा मुझे याद नहीं आ रहा है भासा सीखने की तो प्रक्रिया होती है एक सोभाविक होती है यही आपका अरजन में आता है दूसरी जो जो भासा अधियम शीखने में आता है तोसे अंतरगत आपका बभारिज प्रक्रिय अती है ठीक है ना जिसे हम एक फार्मिल्टी के लिए सीखते हैं तो यह very important आपके लिए है भासा अधियम और भासा अर्जन ठीक है न जिसे आप अच्छे से तयार कर लिजेगा important questions बनता है चलिए आई इनेश question देख लेते हैं question है प्रत्य और तुर्टी में प्रभाव का नियम क्या है अब आपको बताना है कि प्रत्य और तुर्टी यह किसका नियम है thandike का नियम है ठीक है ना यह भी very important है thandike की जित्ते भी नियम है आप पढ़ लिजेगा और बहुत easy भी है अगर यह question आता है तो बहुत हराम से आप लिख सकते हैं तो देखिए बिभी ने प्रत्क्रियाओं में से वह प्रत्किया जिसको करने से आनंद वा सुख के अंगूत होती है वह सीग्रिता से सीखी जाती है और वह प्रत्किया जिससे दुख राप्त होता है वह सीग्री बुला दी जाती है ठीक है ना दूसरे शब्दों में जिस बेवार का परड़ाम सुखदाई होता है उस बेवार को अपना लिया जाता है ठीक है यानि ऐसे दो प्रक्रियाएं होती है हमारे जीवन में जिसे हम सुख और दुख कहते हैं simple language में हम आपको समझा देते हैं आप देखें यह सुख वाली चीजे हमारी लाइफ में आती हैं बहुत हमें अच्छा लगता है हम इंजवाय करते हैं आनन दयक होती है तो हमें बहुत अच्छा लगता है हम चाहते हैं कि यह हमारी लाइफ में यह नि सुख ही चलता रहे और दुख ना आए लेकिन दूसरे भी प्रक्रिया है दुख है और जब दुख हमें कोई चीज प्राप्त होता है ठीक है ना तो हमें बहुत दुख होता है और जल से जल हम उसकी इसको भुला देना चाहते हैं सुख को तो हम लांग टाइप याद रखना चाहते हैं हैपिनेस को लांग टाइप याद रखना चाहते हैं लेकिन दुख को ह बहुत जल्दी भूलाना चाहते हैं ठीक है या कोई हम काम ऐसा करते है जिसमें हमें सुख मिलता है तो उसको हम जारी रखना चाहते है हम चाहते हैं जहते हैं कि यहanın ज़ Wegन करने में सकारात्माग होती है सका रात्मक होती है जबकि सजावा तिरसकार अपना होगे बेवार में विप्रित प्रभाव डालती है पुरसकार और इनाम यह जो दो चीजे हैं इससे भी एक कोशन्स आपका बन सकता है पुरसकार को ही आपको पुरसकार वा इनाम और सजा वा तिरसकार यानि पुरसकार को इनाम के नाम से भी जाना जाता है और जो सजा है उसको तिरसकार वा डंड के नाम से भी जाना जाता है ठीक है ना जब बच्चे कोई एक नियम है जिसमें ये कहा गया है कि बच्चे कुछ लोग ऐसे हैं जो फेवर करते हैं बच्चे अगर गलतिया करते हैं तो कुछ है जो आपके सिक्षाविद हैं उनका मानना है कि बच्चों को जो है पुरसकार देना चाहिए जिससे वो गलतिया ना करें आगे चलके और वो आगे बढ़ें और कुछ है यानि इनाम मिलना चाहिए कुछ जो सिक्षाविद है वो मानते हैं दूसरा पहलो इसका ये एक वो मानते है कि बच्चों को सजा देनी चाहिए ताकि उन्होंने आज गलती किये हम उन्हें सजा देंगे तो कल वो गलती द्वारा रिपीट ना करें तो दो तरह के सिक्षाविद हैं जो पुरसकार इनाम को एक मानते हैं दूसरे सिक्षाविद है जो सजा तिरशकार है डंड को मांते है ठीक है तो आपका ये नियम क्या है प्रत्य एवन तुर्ट यानि गलती जो होती है तो वही होता है कि जो चीज हम काम करते है जिससे हमें आनंद प्राप्त होता है जिससे हमें खुशी मिलती है उसको जारी रखना चाहते है और ऐसा काम जिससे हमें दुख मिलता है ठीक है ना तो उसे हम क्या करते हैं जल से जल भूला देना चाहते हैं यही है प्रत्य एवं तो ठीक्या नियाँ नेश्ट कोश्चन देख लेते हैं कि अलप संक्यक समुगों के अधिकारों के बारे में संभिधान क्या कहता है आपको बताना है तो देखें यह भी आपका बेरी इंपोर्टन कोश्चन से यह मैं भी से बता दूँ आपको तो अनुशेद 15 और 19 जो मूलभूत अधिकारों से संबंदित है और उसके अनुसार धर्म, जाति, प्रजाति, लिंग और जन्म, अस्थान या इन में से किसी के आधार पर भेदभाव, निशेद है यानि मना है तो देखी जो अनुशेद 15 और 19 जो में इस फश्ट लिखा हुआ है कि जो भी धर्म, जाति, संब्रदाय, लिंग जो भी जिस तरह के किसी भी तरह के व्यक्ति हैं उसके आधार पर किसी भी व्यक्ति के साथ बेदभाव नहीं किया जाएगा सभी नागरिकों है तो रोजगार संबंदी विषयो है समानता के आउसर प्रदान करना यानि उस राज के जो भी नागरिक है चाहे वो किसी भी धर्म, समुदाय, प्रजात के क्यों नहीं हो सभी के लिए रोजगार के आउसर पैदा करना उस राज का करतब होगा सभी को देने हैं उसमें आपका धर्म जात के अधार पर उन्पे भेदवा नहीं किया जाएगा किसमें रोजगार के लिए अब अनुशेद 29 और 30 दो अनुशेद जो है इनमें क्या कहा गया है तो अनुशेद 29 और 30 में अलप संक्यों के अधिकारों की भासा लिपी संस्कृत तो सेक्षिक संस्थाओं के स्थापनाव प्रचासन के संबंद में रक्षा करता है अब अलपिसंकप की जो भासा लिपी संस्कृत है वो किसके आखिस अनुष्यद के अंतर गताती है और अनुष्यद अनुष्यद तीन सो पॉचास आज जो है इसके अनुष्य प्रात्मी कस्तर पर मात्रिभासा में शिष्ण ये सुधाय प्रदाम करता है तो अनुशेत 350 वह यह आपके लिए important बन सकता है क्योंकि इसमें प्रात्मी कस्तर की बात आई है और मात्रिभासा की बात है यानि की primary level की बात चल रही है तो यह important अनुशेत आपके लिए बन सकता है तो उसे याद कर लिजेगा अनुशेत 350 आक अंतरगत है ऐसा भी question बन सकता ह है क्याल पसंख्यक के अनुशेत 350 आक अंतरगत क्या सामिले तो आपको इसमें click करना होगा कि प्रात्मी कस्तर पर मात्रिभासा में सिक्षण है प्रदाया प्रदाम करना फीडवेक की प्लब्दा पर टिपड़ी करिए फीडवेक का जस्ट मैंने अभी आपको एक वीडियो मार्निंग में बनाया था आप्टर नून में बनाया था उसमें भी फीडवेक का पुनर्वेशन के बारे में था लेकिन वो टीचर के सिक्षक के बारे में था अब पुनर्वेशन होता है जो हमने आपको दोपहर में बताया था आप देखें यहां पर प्रिष्ट कोशण आगा तो प्रिष्ट कोशण भी इसको कहते हैं तो याद रखिएगा कन्फूस मत होईएगा इन चीजों में किन चीजों की आवज सकता होती है ध्यान देने के लिए सबसे पहले देख लेते हैं आपके विद्याले का प्रतेक सिक्षक अपनी रुची के अनुसार किसी विशेस गत्विदी का इंचार्ज बने सिक्षक के पास पर्यात अनुभव हो और इन गत्विदियों के आयोजन है तुझ साय तक सकरात्मक दिष्ट कोण दिखाए बिद्यारतियों जो था आनलोगों से फीडवेक लें फीडवेक का मतलब होता है कि जैसे कोई किसी चीज के वारे में राय जानना ठीक है ना जनरली आप इसको इसे समझ सकते हैं कि जब आप किसी मॉल पर कहीं पर जाते हैं वहां से समान करीते हैं तो वहां आप से पूझ कि यह अंतता सामगरी हैं विद्याले में उप्रब्द हैं ताकि गत्विद्या ठीक डंग से साथ अक्रुफ संचालित हो सके हैं और नेश्ट है आपका किसी विशेश गत्विद्य पर विद्यालतियों को सलाय देने हैं तृष्ट को की बीच परस पर समझ होनी चाहिए ने लगता है कि यह आपके लिए इंपोर्टेंट हो सकता है अधिकांस्तेया व्यक्ति किसी खार को अनुकरण से बिवार के अवलोकन से और अन्प्रकार की क्रियाओं से सीखते हैं ठीक है ना कार को यानि नहीं आप कहते हैं कि मैं वो देखू उनका अनुकरण कर रहा है अनकुरन का मतलब है आज जैसे बोलते मार्ग दरसक होना कि आइडियल किसी का बनना आपका कोई आइडियल बनना यानि आप उनका पीछा कर रहे हैं जिस मार्ग पर जिस रास्ते पर वो चल रहे हैं आप भी उसी मार्ग उसी रास्ते पर चलना चाहते हैं बहुत से लोग कहत यही होता है तो बिवहार के अवलोकन से होता है उनकी क्रियाओं से होता है यह कुछ मुख के प्रक्रियाओं है जिनसे बच्चे नए अनुभो और बिवहारिक्ता को सीखते हैं अनुकरण किसी अन व्यक्त के बिवहार या क्रिया की नकल है जो जस्ट मैंने अभी कहा और बच्चा प्रतेक का अनुकरण करता है जो अपने बिवहार या क्रियाओं से उसे आकरसित करता है और ऐसा व्यक्त अनुकरण के लिए आदर से बन जाता है जनरली हम देखते हैं जैसा आई एक्जामपल ले लेते हैं कि आप इसकूल में पढ़ने जाते हैं और आपके जो प्रिंस्पल हैं या आदर टीचर से जने बच्चे बहुत लाइक करते हैं बहुत प्यार करते हैं और आप भी चाहते हैं कि जो ये टीचर है इमकी तरह हम भी बने हमें भी बच्चे लाइक करें प्यार करें तो आपने वहीं चीज खालो करना शुरू कर दिया यही होता है अनकरन करना किसी की नकल करना कॉपी करना वह आदर से कोई भी व्यक्ति हो सकता है जो उसके प्रत्यक्ष रूप से संपर्क में रहता है जैसे माता पिता तो यहां तक कि प्रशिद्ध कॉमिक्स के चरित्र भी छोटे बच्चों के आदर से बन जाते हैं, सुपरमैन हो गया, सक्तिमान हो गया, तो यही चीज होता है अनुकरण करना, किसी की नकल कॉपी करना, ऐसे आदर्स को सांकेतिक आदर्स कहा जाता है, अक्सर माता पिता, सहोधर अध्यापक, बच्चे कुछ माहन हस्तियों के उधारण भी देते हैं, ऐसे आदर्स को या तो बास्तिवी के आदर्स या उधारणी आदर्स कहा जा सकता है, इंपोर्टन कोस्टन से इसे आप अपने वर्णों में लिख सकते हैं, या आप इतना समझे लए कि अनुकरण का मतलब क्या होता है, नेश कोस्टन देख लेते हैं, विद्यार्थी केंदित अधिगम उपागम की विशेस्ता हैं, क्या है, इसके पह अधिगम बिदियां और वियू रचना व्यक्तिकत विद्यार्थी के वसक्ताओं का आधार बनती हैं, अध्यापक सिख्षण अधिगम प्रक्रिया को सुरू करने से पहले बच्चों को प्रोशाहित करने की कोशिश करते हैं, इस अधिगम प्रक्रिया में सिख्षण एक बच्चों के बैठने की विवस्ता कक्षा में बच्चों के क्रिया कलाब के अनुसार होती है बच्चों के बच्चों के बैठने की विवन्य परकार की सिक्ष्ण विद्याति के द्वारा किया जाता है आधियम का बातवार सुतनता पूर्ण होता है विद्याती अक्सर अवधारना को इस पश्ट करने के लिए सिक्षक से प्रस्न पूछता है बहुत सारी इसमें जो भी सेस्ताइं दी हुई है तो मैं आपको एर्वाइज दोंगी कि इन में से कम से कम 6 या 7 6 तो आप रॉपर्ली अच्छी तरह से स्वाजियो से शाथ नी आ रभूपर्ली अच्छी तरते आप से कम से कम सात अच्छे तो आप लिखके ही आयंगे तो है श्प्लैन करेंगे तो फ्रेंज कैसा लगे ये वीडियो जरूर बताईएगा वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि अभी तक तो प्लीज सबसे पहले उसको आप सब्सक्राइब कर लेजे चलिए फिर नेस्ट वीडियो के साथ फिर मिलते हैं तब तक के एंड गुड नाइट शुवरात्री